Hello everyone, welcome back to channel English Everyday. और आज का हमारा टॉपिक है all meanings of a word. इस तरह की vocab का ये हमारा पार्ट टू है। एक वर्ड के बहुत सारे मीनिंग होते हैं, as a noun, a verb, an adjective and adverb. तो देखते हैं इस video में हमारा first word act. As a noun होता है काम या कानून। The parliament has passed a new dowry act. हमारी पार्लियामेंट जो है एक नया डाउरी एक्ट पास कर चुकी है। एक्ट एज ए वर्ब होता है अमल करना। He acted upon my advice, उसने मेरी सलाह पर अमल किया। अब देखिए एडवाइस यहाँ पर सलाह है और अगर एडवाइस होता तो उसका मतलब होता सलाह करना, हमने पिछली video में किया था। नेक्स्ट है avail. Avail as a noun meaning होता है लाभ। सेंटेंस है all his efforts were to no avail, उसके प्रयासों का कोई लाभ नहीं हुआ। नेक्स्ट है अवेल एज ए वर्ब, लाभ उठाना। I availed myself of the opportunity, मैंने अवसर का लाभ स्वयं उठाया। थर्ड है हमारा absent. Absent as an adjective होता है अनुपस्थित होना। He was absent from the class, वो क्लास से अनुपस्थित था। एब्सेंट एज अ वर्ब अनुपस्थित। Why did you make yourself absent from the class, तुमने स्वयं को एब्सेंट क्यों रखा। न फोर्थ है हमारा address. Address as a noun Hindi meaning होता है पता। I don't know his address, मुझे उसका पता मालूम नहीं। एड्रेस एज ए वर्ब कहना या संबोधित करना। He addressed me in an ironic way. Ironic होता है व्यंग्यात्मक, उसने मुझे एक व्यंग्यात्मक तरीके से संबोधित किया। फिफ्थ है हमारा assent. Assent as a noun होता है स्वीकृति। Has the officer given his assent to the proposal, क्या ऑफिसर जो है तुम्हारे प्रस्ताव पर स्वीकृति दे चुका है। एसेंट एज ए वर्ब भी स्वीकृति होता है, लेकिन यहाँ लिखते हैं he has not assented to my proposal, वो मेरे प्रस्ताव पर स्वीकृति नहीं दे चुका। Back, back as a noun पीठ। माई बैक इज एकिंग, मेरी पीठ में दर्द हो रहा है। बैक एज वर्ब मीनिंग होता है मदद करना। Will you please back me up in this plan, क्या इस प्लान में तुम मेरी सहायता करोगे। बैक एज एन एडवर्ब पीछे। गो बैक प्लीज, कृपया पीछे जाइए।
बैक एज एन एडजेक्टिव होता है पिछला। He got entry from the back door, उसने पिछले दरवाजे से प्रवेश किया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट सेवन्थ बुक। हमारा वर्ड है book. Book as a noun होता है पुस्तक। हुज बुक इज दिस, ये पुस्तक किसकी है। बुक एज वर्ब मीन्स होता है बुक कराना। I have got my seat booked in the train, मैं अपनी, मैं ट्रेन में अपनी सीट बुक करवा चुका हूँ। बुक एज एन एडजेक्टिव होता है पुस्तक संबंधी, जैसे कि is there any book shop in the market, क्या मार्केट में कोई किताबों की दुकान है। नेक्स्ट एट्थ हम बात करते हैं, हमारा वर्ड है यहाँ पे boast. Boast as a noun होता है शेखी या फिर डींग। इट्स एन एम्प्टी बोस्ट, ये एक बेकार की डींग है या शेखी है। बोस्ट एज ए वर्ब होता है डींग हाँकना। आप देखिए डींग हाँकना या डींगे हाँकना। He boasted to be a scholar, उसने एक विद्वान होने की डींगे हाँकी, या इसको हम ये भी कह सकते हैं उसने अपने विद्वान होने की शेखी बघारी। नेक्स्ट नाइन्थ है हमारा bell. Bell as a bell as a verb होता है घंटी बांधना। Who will bell the cat, बिल्ली को घंटी कौन बांधेगा। बेल एज ए नाउन होता है घंटी। The peon rings the bell, peon जो है चपरासी वो क्या करता है, घंटी बजाता है। नेक्स्ट टेंथ है हमारा bound. Bound as a nine, uh, noun होता है हिंदी मीनिंग सीमा। His joy knew no bounds, उसकी खुशी किसी सीमा को नहीं जानती। बाउंड एज ए वर्ब होता है छलांग लगाना। He bounded off to the other side, उसने दूसरी साइड छलांग लगाई। ब्रेक, ब्रेक नेक्स्ट वर्ड है हमारा, इसका एज ए नाउन मीनिंग होता है छोटी छुट्टी, यानी कि थोड़े ही समय का गैप, थोड़े समय के लिए छुट्टी। जैसे कि now it's a lunch break, अभी ये लंच ब्रेक है। ब्रेक एज ए वर्ब होता है तोड़ना। Who broke this flower pot, ये फ्लावर पॉट या फूलदान किसने तोड़ा। नेक्स्ट हमारा ट्वेल्थ वर्ड है कॉल। अब देखिए कॉल का एज ए नाउन मीनिंग होता है पुकार। It was a call for help, ये एक सहायता की पुकार थी। Call as a verb mean होता है बुलाना। ही कॉल्ड मी लाउडली, उसने मुझे बड़ी जोर से बुलाया, बड़ी तेज आवाज में बुलाया। केयर एज ए नाउन होता है ध्यान। Take care of your old parents, अपने बुजुर्ग माता पिता का ध्यान रखो। केयर एज ए वर्ब होता है ध्यान रखना। He doesn't care for me, वो मेरा ध्यान नहीं रखता। नेक्स्ट फोर्टीन हमारा वर्ड है cure. Cure as a noun meaning होता है इलाज। There is no cure for AIDS, AIDS का कोई इलाज नहीं है। क्योर एज अ वर्ब होता है इलाज करना। He has been cured of of malaria, उसका मलेरिया का इलाज हो चुका है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं cut. Cut cut as a noun cut ही होता है, जैसे कोई कट लग जाता है हमारी बॉडी पे। He got a cut on his finger, उसकी फिंगर पे क्या एक कट लग गया। कट एज ए वर्ब होता है कट जाना। His finger has been cut, उसकी फिंगर कट चुकी है। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटीन वर्ड डॉन। डॉन जो होता है as a noun Usha. Usha का मतलब होता है अर्ली मॉर्निंग का जो टाइम होता है उसे कहते हैं I get up at dawn. यहाँ पर हम कहेंगे कि मैं उषा काल में उठता हूँ। डॉन एज ए वर्ब होता है जागृति आना। The idea at last dawned on him, जो आइडिया था उसने अंत में उसे क्या कर दिया, जागरूक कर ही दिया। डील एज ए नाउन होता है सौदा, जैसे I have entered into a deal with him, मैंने जो है उसके साथ एक सौदा किया। डील एज ए वर्ब होता है कारोबार करना। I don't deal with him, मैं उसके साथ कारोबार नहीं करता। अब एटीन्थ है हमारा word dip. Dip as a noun होता है स्नान, इसको डुबकी भी कहते हैं। He got a dip in the pond, उसने पॉन्ड में, तालाब में एक डुबकी लगाई या स्नान किया। डिप एज ए वर्ब होता है डुबोना, डुबोना। He dipped his pen in ink, उसने अपना पेन इंक में डुबोया। नाइनटीन वर्ड है हमारा नाउन। नाउन होता है प्रहार। He had a dig at me, उसने मुझ पर प्रहार किया। डिग एज ए वर्ब होता है खोदना। The workers are digging ditches, workers जो है वो डिचेस खड्डे खोद रहे हैं। लास्ट हमारा जो वर्ड है वो है down. Down as a noun होता है उतार, जैसे कि he has seen many ups and down. वो अब हम जीवन में बहुत उतार चढ़ाव देखते हैं ना, तो वो क्या, क्या कह रहा है कि वो अपने जीवन में बहुत सारे उतार चढ़ाव देख चुका है। डाउन एज ए वर्ब होता है नीचे करना, जैसे the shopkeepers have downed their shutters, shopkeepers अपने शटर्स, अपनी दुकानों के शटर्स नीचे कर चुके हैं। डाउन एज ए प्रेपोजिशन क्या होता है, नीचे की ओर। He ran down the hill, वो पहाड़ी से नीचे की ओर भागा। डाउन एज एडवर्ब होता है नीचे। द कार्ट वेंट डाउन, जो गाड़ी थी वो नीचे चली गई। अब देखिए डाउन एज एन एडजेक्टिव होता है नीचे। यहाँ पे हमारा सेंटेंस है we travelled by the down train, हमने डाउन ट्रेन से यात्रा की। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि डाउन ट्रेन क्या होता है।
तो दो तरह की होती है ट्रेन, एक होती है अप ट्रेन, एक होती है डाउन ट्रेन, डाउन ट्रेन होती है। तो इसमें ये होता है कि जैसे ट्रेन का एक अपना मेन हेडक्वार्टर होता है जहाँ से वो बनकर चलती है। अब वो अपने हेडक्वार्टर से परे जा रही है, अपने हेडक्वार्टर से दूर जा रही है, तो हम उसको क्या कहेंगे? डाउन ट्रेन। और अपने हेडक्वार्टर की तरफ आ रही है तो हम उसे क्या कहेंगे? अप ट्रेन। तो ये था हमारा आज का video. आपको ये कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.